वेल्कम टू दिश्टेंट आपक्लास सो एट डियर स्टुडेंट्स तूडें आवर टॉपिक इज इन एग्रिक कल्चर तू इंक्रेस स्वाइल फर्टलिटी स्टुडेंट अभी हमारा जो टॉपिक चला था हो था कॉमेरिकल यूज आफ माइक्रो आर्गनिश्म का कॉमेरि फस्टॉपिक इसमें जो है वह क्या है इन एग्रिकल्चर मतलब एग्रिकल्चर में माइक्रो आर्गनिश्म का यूज क्या है मतलब माइक्रो आर्गनिश्म एग्रिकल्चर मतलब क्रिशी में माइक्रो आर्गनिश्म जो सुच में जी होते हैं इनका यूज तो एग्रिकल् प्रयोग किया जाता है वो स्वाइल के मिड़िता की उपजाओ जव्टा को बढ़ा देती उचाओ मतलब उसकी जो कैपासिटी है ग्रोथ प्लांट के ग्रोंट की सम बाक्टिरिया लिब इन दर रूट्स आफ लेग्यूमिनस प्लाइंट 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 कुछ बैक्टिरिया लिब इन दर रूट्स आफ लेग्यूमिनस प्लाइंट लेग्यूमिनस प्लाइंट लेग्यूमिनस प्लाइंट का मतलब होता है इस्टुडेंट दलहन की पौदे ऐसे ऐसे क्राप जिन से हम क्या है दार पल्सस ओप्रेंट करते हैं तो लेग्यूमिनस प्लांट्स की रूट में कुछ बैक्टिरिया रहते हैं जैसे क्या है पी हो गया मटर हो गया बीन शेम हो गया ग्राम चाना हो गया यह बैक्टिरिया फर्म रूट नॉड्यूल यह जो की एबल तो फिक्स अथमोस्पीरिक नॉड्यूल बनाते हैं रोट लोडियूल बनाते हैं जो कि able to fix atmospheric nitrogen वह जो कि atmospheric nitrogen को fix करने में fix करने में क्या है able होता है कौँ रोट लोडियूल and convert it into suitable और इसको क्या है वह suitable form में इसी nitrogen को suitable form में convert करके suitable form में convert करके किसके form में usable form like nitrate यहीं इसी nitrogen को nitrate form में convert करते हैं जो कि suitable form होता है यही usable form होता है plants इसी nitrate को use करते हैं ना कि director nitrogen को atmospheric nitrogen cannot be used by plant as such but it can be used but it can be used in the form of nitrate nitrogen जो atmospheric nitrogen होता है plant उसको use नहीं कर सकते हैं plant जो nitrogen है उसको nitrate के form में convert करके ही use कर सकते हैं the process of fixation of atmospheric nitrogen into suitable forms is called nitrogen fixation student वो process जिसके तुरू nitrogen को plant convert करता है nitrate के form में उसको nitrogen fixation कहा जाता है nitrogen fixation increase the fertility of soil strands nitrogen fixation जो होता है soil की fertility को increase करता है बढ़ा देता है blue green algae are also known to fix nitrogen and increase soil fertility strand blue green algae जो है also known to fix nitrogen and increase the soil fertility वो भी nitrogen को fix करता है into nitrate के form में और यह भी सोयल की fertility को increase करते है okay students हमारा next topic sources of food क्या है sources of food यह तो रहा in agriculture to increase soil fertility इन नमबर आप मस्रूम आर इडिट आर रीचिन प्रोटीन्स एन विटामिस student नमबर आप मस्रूम बहु सारे मस्रूम ऐसे होते हैं आर रीचिन उसमें क्या प्रोटीन एन विटामिस के भरपूर मात्रा होती है East is an important source of food being rich in protein and vitamin of the East is an important source of food East जो होता है एक important source of food का श्रोत है जिसमें rich मतलब भरपूर मात्रा प्रोटीन विटामिन एन विटामिन भी ग्रूम और और शीवीट्स आर यूजड आज फूड शीवीट्स आर एन इंपोर्टेंट सोर्स आफ फूड इन चाइन एंड जापान इसे हैं अब यह चाइना और जापान के एक महत्तपूर्ड भुजबदार्थ की श्रोत हैं माने जाते हैं फूड सोर्स हैं फॉर फिस एंड और सी अनिमल अलगी आरे डाइरेक्ट सोर्स आप फूड इसके लिए या फिर सी अनिमल के लिए क्लेंग धिवा इन्वार्मेंट का रोल मतलब इसका यूज कहां पर डिकमपोजिशन डिकमपोजिशन में मतलब अप घटन में इन्वार्मेंट को क्लें करने में अब हमारा next topic जो है जो है किसके बादे हम भिस्ट करने जा रहे हैं role-up microorganism in decomposition cleaning the environment role-up microorganism decomposition में और environment को clean करने में microorganism like bacteria and fungi are essential for recycling material in the environment student, microorganism जैसे क्या है ioР canabytes of mayern stop को रिसाइकल करने में बहुत ही इशेंशियल है अवस्थ होते हैं इस तरीके से करते हैं कि जो सब्सक्राइब करते हैं उसको डिकमपोजिंग कर देते हैं जो डिकमपोजिंग कर देते हैं एक सिंपल इनार्गनिक केमपोजर्स का जाता है ऐसे मसच मार्गनिस्म आर्गालड डिकमपोजर्स एज मेंसन एबब दे इनक्लूट फंगी एंड साइटन बैक्टिरिया विच लिब इन स्वाइल जो फंगी इनक्लूट होते हैं कुछ बैक्टिरिया है लिव स्वाइल में रहते हैं दीज फीड ऑन दे वेस्ट मैटिया इनक्लूट इनक्लूट notion क्या है किसको खाते हैं दीज फीड ओन विस्ट मैटिय्याल लॉस्ट इज्टे इनक्लूट टोब गिन्रान वस्ट मैटिर्याल ये वस्ट मैटियाल रुस्ट करती हैं जैसे जैन को एनिमल्स को आ स similarly क्उनल के डॉपिंग ज currents zach निप झक्ज जो इन ओर्गनिक कंपाउंट्स रिलीज दूरिंग डीकंपोजीशन इंक्लोडिंग गैस लाइक कर्बन डायक्साइड, वाटर वाइपर, और मिन्रेल्स लाइक नाइट्रेट्स, सल्फेट, फासेट्स, और पोटेंशियम आयों इसे इन ओर्गनिक कंपाउंट्स, ऐसे जो अकार्बनिक पतार्थ हैं, रिलीज होते हैं रिलाइब सर्थाइब कंपोजीशन की समय हैं यहां जैसे बताए नाइक कर्बन डियक्साइड है, वाटर वाइपर है, देल्स, लाइन नायट्रेट हैं, सल्पेट हैं, फास्पेट है आसे इस यह यह यूज़ कर ली इस यह यूज़ कर लिए इस तुरह यूज़ कर ली जाते हैं जो दियूरिंग आइज अर्गेनिक सब्स्टांसे उसक लेटें यूज़ कर लेते हैं इस तरीके से जो डिकम्पोजर होते हैं अर्थ पर जो जीवन है उसको मेंटेन करने में बरकरार रखने में एक महतपूर रोल प्ले करते हैं एक महतपूर रोल अटा करते है यह इनवार्मेंट को भी क्लेन करते हैं उनको एक में एकथा होने से प्रिवेंट करते हैं उनको रोकते हैं और इनके जो लिविंग अर्गन वेस्ट मैटेरियल को डिकम्पोस करके इन्वार्मेंट को क्लिन अप करते हैं यू दिस फिचर आफ मैटू प्रिषम मैट मैंनर को ॹजिएंट को यूस करते हैं व 해요 मैंनर को यूज करते हैं बस्षय सब्सक्राइब इनका क्या करते हैं गार्डे मतलब इनको एक जगहां पर क्या है। इनसे मैन्योर बना करके, इनकी खाद बना करके, हम भी मैक्रोप्स की तना डिस्टाइक्ल कर सकते हैं, इन्वार्मेंट को अपने सेप कर सकते हैं। इसलिए आयसे मैटेरियल को आइसे सब्स्टांस को अमें प्रॉपर्ली डिस्पोस करना चाहिए टापिक है हमारा जो नेक्स्टापिक है वह क्या है टीकॉमपोसर मोफ इन सीवे ट्रीटमेंट सीवेश ट्रीटरी में क्या है यह सक्षिट मैंक्रोब्सका यूज एकरिकल्चर में रहा है वह हमारी जो टॉपिक है वह है निकम्पोसर मिली स्रुब का क्या है इमपर्टेंट रूल प्ली करता है सीवेस टू मेक इट जो इसको क्या है मेक इट हर्मलेस बनाने में ठीक है किसको माइक्रो आर्मिट किसको प्लेंट पार्ट इंद ट्रीटमेंट आप सीवेस ठीक है उसका क्या एक महत्पूर ही रूल है इसमें सीवेस ट्रीटमेंट में जो इसको क्या बनाते हैं मेक इट हर्म में इसमोरमिस को स्षी वेस और तेंसिन स्टैनश कांटें फेकल मैनार सब्सक्राम्स वाउस्थ हू सब्सक्राइब केमिकॉल्स्टम राउन इस इसे क्हुलिद Ondiny Lee फेकल मेंटर हैं सबस्टांसे धेकल मेंटर सबस्टांसे हैं हमारे घ्रो निकलने वाले वेस्ट मैटीटेल हैं कुछ च्छों ढ़ा भी स्टेश निकलती है इस्ट्वेश्ट प्लांट है और खी इतिंस निकलने वाद से norm मैस्ट क्या हैं तो हमें क्या हआद करने मतलब हो जो टाउंस यह से निकलने वाले वैस्ट मैंटिरिम है पहले तो उनको सिद्वेश्ट मंत्रीट करना चैस्ट happens गोर स्टर्फ में कडो से पहले उनको सीवेज टुछ से निहां से निकलने वाले मैटेटिस जो कि होते हैं तो फस्त इनको कहा करना चाहिए कि इनको रिवर में डिस्पोस होने से पहले ट्रीटमेंट कर देना चाहिए और सीज़ेस ट्रीटमेंट में में ली बैक्टीरिया ही बहुत एक महत पूरेंट को ले करता है strengths. Now next topic Biogas during the treatment of seabed strengths seabed treatment ke dhwaran, Methane gas is produced by anaerobic bacteria. Methane gas which is anaerobic bacteria which is called biogas. As it is produced from degradation of plant and animal material strengths. This is what the biogas is. Plant and animal skin degradation in India and China rooting vegetation and animal dunks are used to produce biogas which is used as fuel in all plants. India and China rooting vegetation and rooting vegetation and animal dunks are used to produce biogas to produce biogas which is used as a fuel in home which is used as a fuel in home. Okay friends, this is the topic of our class 8 science. Now students, we will revise this topic and learn. Next topic will be our next topic. Next topic will be our strengths. Okay strengths, thanks. you